बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my cooking channel. तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार और स्पेशल सर्दियों की स्पेशल रेसिपी Bong Paya की रेसिपी, जो कि बहुत ही मज़ेदार और सर्दियों में तो इसका खाने का मज़ा ही अलग है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को बनाना। इसके लिए हमने ली है हाफ़ के जी bong और दो पाए लिए हैं, जिसे मैंने धो के अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। ये देखिए bong मैंने इस तरह की लिए, इसका, इसके बड़े पीसेस लिए हैं मैंने bong के। तो अब हम इसे बॉईल करेंगे। एक पतीले में मैंने इतना पानी लिया है कि ये अच्छे से डिप हो जाए। और अब हम इसमें पाए ऐड करेंगे, जो कि पहले से मैंने वॉश किए हुए हैं, और bong भी साथ में ही ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून नमक और साथ में गरम मसाला, दो दालचीनी के एक इंच, एक एक इंच के दो टुकड़े और चार से पाँच अदद लौंगे, दस से बारह अदद काली मिर्च ये डालेंगे और टू लीव्स तेज़पात पत्ता, लहसुन अदरक का पेस्ट टू टेबल स्पून। और इसे डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हाई फ्लेम पर बॉयल आने देंगे। तो देखिए इसमें बॉयल आ चुका है। अब मैं इसे मीडियम फ्लेम पर रख दूंगी चार से पाँच आवर के लिए कि अच्छे से पाए जो है वो गल जाएं। और बीच बीच में से हम इसे चेक करते रहेंगे। तो देखिए पाए जो है वो हमारे तकरीबन गल चुके हैं। आप चाहें तो इसे प्रेशर कुकर में भी गला सकते हैं। इसे मैं मज़ीद रखूँगी गलने के लिए। तो देखिए पाए जो हैं वो गल चुके हैं और पाए जो लिए हैं वो हमने बीफ के लिए हैं। इसकी यखनी को हम अलग कर लेंगे और पाए को जो है वो हम अलग कर लेंगे। और अब हम इसकी ग्रेवी रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने ली है दो दरमियाने साइज़ की प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप कटिंग कर लिया है। और ऑयल हमने लिया था आधा कप। इसे हम फ्राई करेंगे। प्याज को देखें लाइट सा फ्राई करेंगे। प्याज जो है हमारी फ्राई हो चुकी है।
अब हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे डालने के बाद इसे हम एक से दो मिनट फ्राई करेंगे। लहसुन अदरक के पेस्ट को फ्राई करने के बाद इसमें मैंने आधा कप पानी डाला है कि प्याज जो है वो जले नहीं। और अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे, जिसके लिए हमने लिया है वन टेबल स्पून धनिया powder, one tablespoon red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर और वन टीस्पून पेपरिका पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसे डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे डालने के बाद एक प्याली दही, यानी कि फोर या फाइव टेबल स्पून दही के, इसे डालने के बाद इसे हम अच्छे से भून लेंगे मसाले को। मसाले के अच्छे से भुनाई करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पाए, जो कि हमने यखनी में से अलग कर लिए थे पहले ही। पाए डालेंगे और इसे अच्छे से मसाले में भून लेंगे। तो यहाँ हम पाए को और मसाले को अच्छे से भून रहे हैं। तो आप एक काम करिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। एक अच्छा सा कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। पॉसिबल हो सके तो फ्रेंड्स एंड फैमिली में, में वीडियो को शेयर करिएगा। और इसमें मैंने डाला था आधा कप पानी, ताकि मसाला और पाए जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएं और अच्छे से भुन जाएं। और इसे मैं दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर रख दूंगी पकने के लिए। दस मिनट के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे यखनी, जो हमने पाए में से अलग की थी वो। इसे डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इस स्टेज पर नमक टेस्ट कर रही हूँ। आपको कम या ज़्यादा लगे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। और इसे मैं लो फ्लेम पर रख दूँगी दस से पंद्रह मिनट के लिए।
तो देखिए 10 से 15 मिनट के बाद इसमें जो है वो बॉयल भी आ चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर और अब हम इसे डिश आउट करेंगे। तो देखिए ये रही इसकी फाइनल लुक। कमेंट्स करके आप मुझे लाज़मी बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे दें इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।